तो इंडियन गवर्मेंट ने एक रूल बनाया है जिसके इसाबसे 25 किलोमेटर से कम स्पीड वाली इलेक्रिक टू इलर्ट के लिए हमें ना ही रजिस्ट्रेशन की जरुरत परती है और ना ही लाइसेंस की तो आज की इस वीडियो में हम आपको इंडिया की सबसे जादा बहतरी नो लाइसेंस या फिल लो स्पीड कैडेगरी वाली इलेक्रिक स्कूटर के बारे में बताने वाले हैं तो चलिए शुरुआत करते हैं दस्वे नंबर से दस्वे नंबर पर है उडिसे E2 Go Light यह उडिसे की प्रेमियम इलेक्रिक स्कूटर है यहाँ पर हमें 250W का BADC मोटर मिलता है 25 km इसकी टॉप स्पीड है यहाँ पर हमें एक लिथेमान बैटरी मिलती है जिसकी कैपसिटी है 1.44 kWh यह डिटैचेबल बैटरी है जो की लगभग 4 घंटे में फुल चार्ज होती है और सिंगल चार्ज में अप टू 70 km का रेंज देती है यह काफी सिंपल इलेक्रिक स्कूटर है स्मार्ट फीचर के नाम पर यहाँ पर हमें सिर्फ रिमोट की और USB चार्जिंग का फीचर मिलता है अच्छी बात यह है कि कंपनी ने यहाँ पर reverse mode भी दिया है E2GO Lite इलेक्रिक स्कूटर चे कलर आप्शन में अव लेबल है और इसकी बैटरी में कंपनी तीन साल की वारेंटी प्रोवाइड करती है और इसे E2GO Lite की कीमत है 71,000 रुपीज No.9 पर है Fuseyama Spectra इसकी खासियत यह है कि यह काफी जादा value for money इलेक्रिक स्कूटर है और इसकी pricing बहुत कम है Specs की बात करें तो हमें यहाँ पर same 250W का BLDC मोटर मिलता है 25 किलोमेटर इसकी टॉपी स्पीड है इस लिश्ट में हम जितनी भी इलेक्रिक स्कूटर के बारे में आपको बताएंगे उन सब की टॉपी स्पीड 25 किलोमेटर ही है तो आपका टाइम बचाने के लिए मैं आपको हर इलेक्रिक स्कूटर की टॉपी स्पीड नहीं बताऊंगा तो फ्यूजीमा इस्पेक्टरा में हमें 1.56 किलो वाट अबर की डिटेचेबल लिथेमान बैटरी मिलती है जो की 82,90 किलोमेटर का रिंज देती है इसकी बैटरी चार से 5 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है यहाँ पर भी हमें रिमोट की और USB चार्जिंग जैसे फीचर्ज मिलते है कंपनी इसकी बैटरी में 3 साल की वारेंटी देती है और इसकी प्रैस है 49,499 रुपीज तो अगर आपका बज़र टाइट है तो आप फ्यूजीमा इस्पेक्टरा की और जा सकते हैं आठवे नमबर पर है रिवेम मोटो बड़ी 25 रिवेम मोटो ये कंपनी जब से शाक टैंग में आई है तब से काफी ज़ादा पॉपलर हो गई है इनकी इलेक्रिक स्कूटर प्रिमियम क्वालेटी के साथ आती है साथ ही इसमें फीचर्स भी हमें काफी अच्छे मिलते हैं यहाँ पर हमें 1.22 गिलो वाट अबर की लिथेमान बैटरी मिलती है जो की अगें डिटैचिबल है 2 आर्स और 55 मिनट में की बैटरी फुल चार्ज हो जाती है और अब टू 70 किलोमेटर का अरेंज देती है यहाँ पर हमें मोबाइल अब कनेक्टिविटी GPS जो फिंसिंग जैसे एडवांस फीचर्स भी मिलते हैं इनका वारांटी सिस्टम काफी अच्छा है यहाँ पर हमें मोटर में 3 साल की वारांटी मिलती है वही बैटरी में 5 साल की वारांटी मिलती है और यह स्कूटर 5 डिफरेंट कलार आप्शन्स में अवले पर है 66,999 रूपीज बड़ी 25 की प्राइज है साथवे नंबर पर है डिटेल एवी आप इसे इंडिया की one of the most cheapest electric स्कूटर बोल सकते हो यह naked body design के साथ आती है और इसका design कुछ इस तरीके से है कि आप इसमें ज़ादा से ज़ादा समान कैरी कर सको इसकी जो lithium-ion battery है वो single charge में up to 60 km का range देती है और 3-4 घंटे में full charge हो जाती है यहाँ पर हमें complete scooter में one year की warranty मिलती है और इसकी pricing है सिर्फ 40,000 रूपीज चेटवे नमबर पर है जमो पाई मीशो यह भी detail AV के जैसे ही mini electric scooter है लेकिन यह detail AV से थोड़ी जाता बहतर है यहाँ पर हमें one kilowatt hour की lithium-ion battery मिलती है जो कि detachable है यह battery धाई गंटे में full charge होती है और up to 60 km का range देती है इसकी battery में हमें 3 साल की warranty मिलती है और जमो पाई मीशो की pricing है 44,000 रूपीज पाँचवे नमबर पर है bandlink falcon इस electric scooter में battery capacity है 1.44 kWh और यह दो battery options के साथ आती है या तो आप इसका LFP battery वाला variant लिलो या तो आप lithium-ion battery वाला variant भी purchase कर सकते हो वैसे मैं आपको बता दूँ lithium-ion phosphate batteries traditional lithium-ion batteries के comparison में ज़्यादा बहतर होती है और इनकी life cycle भी ज़्यादा होती है तो falcon की battery 4-5 घंटे में full charge होती है और up to 75 km का range देती है यहाँ पर भी हमें remote की एंदी थे तो alarm unlock, USB charging जैसे normal features मिलते है इसकी battery में company 3 साल की warranty देती है और इसकी कीमत है 69,540 रूपीज चौथे नमबर पर है Evo late pony यह electric scooter काफी cute look के साथ आती है यहाँ पर battery capacity है 1.24 kWh lithium-ion battery है detachable है company का कहना है कि यह scooter single charge में 80-120 km का range देती है और 4-5 घंटे में इसकी battery full charge हो जाती है company का कहना है कि इस electric scooter को चलाने में पर km आपको सिर्फ 6 पैसे का घर जाएगा अची बात यह है यहाँ पर हमें front में disc brake और electronic ABS का feature भी मिलता है इसके motor में company 18 months की warranty देती है वहीं इसकी battery में company 3 years की warranty देती है तीसरे नमबर पर है Evo late polo अब Evo late pony और polo के specs में कोई भी difference नहीं है जो specs मैंने आपको Evo late pony के बताए है वहीं सारे specs Evo late polo में भी हमें मिलते है difference यहाँ पर सिर्फ looks का है और Evo late polo में हमें halogen light देखने को मिलती है जबकि pony में हमें LED light देखने को मिलती है बाकि Evo late polo की pricing पोनी से लगभग 2,000 रुपए कम है करीब करीब 56,000 रुपीज और Evo late polo की pricing है दूसरे नंबर पर है Oki nawa light अगर आपको ऐसी एलेक्रेक स्कुटर चाहिए जिसके looks काफी अच्छे हो fit and finish के साथ build quality भी superb हो तो अब Oki nawa light पर्चिस कर लो एक तो यह premium look के साथ आती है और company यहाँ पर काफी सारे color options भी देती है यहाँ पर हमें 1.25 kWh की lithium-ion battery मिलती है यह detachable battery है जो की single charge में up to 60 km का range प्रोवाइड करती है 4-5 घंटे में इसकी battery full charge हो जाती है Oki nawa light में हमें push start button remote की USB charging port जैसे normal features मिलते हैं company इसकी motor में 3 years या फिर 30,000 km की warranty देती है वहीं इसकी battery में 3 years and unlimited km की warranty देती है Oki nawa light की price है 67,000 रुपेस यह scooter multiple color option में available है आप चाहे तो इसका special paint scheme वाला variant भी ले सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको थोड़ी जादा पैसे पिकरने पड़ेंगे पहले number पर है hero electric eddy इसका look भी काफी जादा अच्छा है Oki nawa light के comparison में इसका look थोड़ा जादा fresh है नया है अभी market में यहाँ पर हमें detachable lithium man battery मिलती है जिसकी capacity है 1.53 kWh यह battery 85 km का range provide करती है और 4-5 घंटे में full charge हो जाती है अपनी segment के हिसाब से इसमें features भी हमें जादा मिलते हैं यह भी एक reason है कि मैंने इसे first position पर रखा है यहाँ पर हमें ola electric scooter के जैसे ही cruise control का feature मिलता है remote की USB charging port जैसे normal features तो है ही इसके अलाबा find my scooter और follow me headlamp जैसे advanced features भी मिलते है hero electric eddy में company 3 साल की battery warranty provide करती है और इसकी pricing है 72,000 रूपीज तो यहाँ पर हमारी list खतम हो जाती है आपको इस list में कौन सी electric scooter सबसे अच्छी लगी आप अपने thoughts हमें नीचे comment section में जरूर बताओ अगर आपका इन में से किसी भी electric scooter के regarding थोड़ा सा भी doubt है तो आप नीचे comment section में पूछो आपको 100% reply मिलेगा और finally अगर आपका interest electric scooter में है तो हमारी channel mototown को subscribe कर लो हम मिलते हैं अब आपसे अपनी अगली वीडियो में जय हिंद अगर आपका इन अगर आपका इन में जय है